आदर्णिय सुमित्राताई जी मद्द प्रदेश के अती लोकप्रिय मुख्यमंत्री सिमान सिवराज्श्मी चौवान जी इस समारों की एक विशेस्ता है कि हाँ स्री लंका के राष्टपती जी भी विराजमान है और साथ साथ स्री लंका के विपश्के नेता सिमान आर संपंधन जी भी हमारे बीच में मोजूद है मन पर विराजमान सभी आदर्णिय माहनुभाव और विशाल संखा में उपस्तित इस सिहस्त के मोके पर आये हुए और समाज के लिए चिंतन करने के लिए समय निकालने वाले सभी जागरुत नागरिख भाई और बैलों हम लोगों का एक स्वभाव दोश रहा है एक समाज के नाते कि हम अपने आपको हमेशा परिस्तितियों को परे समझते हैं हम उस सिद्धानतों में पले बड़े हैं कि जहां शरीर तो आता और जाता है आत्मा के अमरत्व के साथ जुड़े हुए हम लोग हैं और उसके कारण यह हजारों साल पुरानी संस्कृती इसके कई पहलू वो परंपराय किस सामाजिक संदर्व में शुड़ी हुई किस काल के घर्व में पैदा हुई किस विचार मंथन में से बिजारोपन हुआ वो करीब-करीब अलव्य है और उसके कारण कि कुम्ब मेले की परंपरा कैसे प्रारम हुई होगी उसके विचे में अनेक प्रकार के विद्वीत मंत प्रचलीत है कालखंड भी बड़ा बहुत बड़ा अंतराल वाला है कोई कहेगा हजार साल पहले तो कोई कहेगा दो हजार साल पहले लेकिन इतना निश्चीत है कि ये परंपरा मानव जीवन की सांस्कूतिक यात्रा की पुरातन व्यवस्थाओं में से एक है मैं अपने तरीके से जब सोचता हूँ तो मुझे लगता है कि कुम्ब का मेला वैसे बारा साल में एक बार होता है और नाचिक हो उज्जेन हो हरिद्वार हो वहाँ तीन साल में एक बार होता है प्रयाग राज में बारा साल में एक बार होता है उस कालखन को हम देखे तो मुझे लगता है कि एक प्रकार से यह विशाल भारत को अपने में समेटने का यह प्रयाश यह कुम्ब मेले के द्वारा होता था मैं तर्क से और अनुमान से कह सकता हूँ कि समाज बेत्ता संत महंत रुशी मुनी जो हर पल समाज के सुख़ुक की चर्चा और चिंता करते थे समाज के भाग्य और भविश्य के लिए नई नई विधाओं का अन्यवेशन करते इनोवेशन करते थे इने वे हमारे रुशी जहां भी थे वे भाग्य जगत का भी रिसर्च करते थे और अंतर यात्रा को भी खोजने का प्रयास करते थे